ज़्यादातर केस में आप लोगों में ये कमेंट मुझे ज़्यादा देखने को मिलते हैं कि भाई हमारा AdSense Approval कैसे मिल जाए, क्या-क्या करने से AdSense Approval मिलेंगे, या फिर हम कैसे पता करें कि हमारे साइट जो है वो AdSense के लिए रेडी है, हमारे साइट्स AdSense के अप्रूवल मिलने वाले हैं। तो इन सारे टॉपिक को आज कवर करेंगे पूरी तरीके से। और जैसे कि आपको पता होगा PC Grabber जो चैनल है, इस चैनल के ऊपर हम अपने आठ साल के यूट्यूब और ब्लॉगिंग से जितने भी एरर देखे हैं, जितने भी प्रॉब्लम हमने फेस किए हैं, वो सारे के सारे एज it is share करते हैं। मतलब हम हमारे एक्सपीरियंस को पूरी तरीके से आपको गाइड करके शेयर करते हैं। इसीलिए मैं आपको कहता हूँ PC Grabber के A to Z website making और यूट्यूब एसईओ वाला जो सेटिंग है इसको आप लोग जरूर चेक कर लेना। तो अगर आप ये सोच रहे हैं आपके Blogger के ऊपर अकाउंट है, मतलब ब्लॉगर स्पॉट के ऊपर आपने Blogger website बनाए हैं, उसके ऊपर आपके गूगल के AdSense Approval मिलना चाहिए, तो उसके इस पर आप कैसे समझेंगे कि भाई हाँ आपके website जो है रेडी है AdSense Approval के लिए। अब आप AdSense के ऊपर रिव्यू पे भेज सकते हैं आपके website को और वहां से आपको एक्चुअल अप्रूवल मिलने वाले हैं। और आखिरकार आपको पहले कैसे पता चलेंगे आपके साइट के ऊपर AdSense Approval मिलने वाले हैं। देखिए भाई, अगर मैं सच कहूँ, अपने आठ साल के ऊपर मैंने जितना सीखे हैं AdSense के अप्रूवल के बारे में, हमारे हर एक बात को आप ध्यान से सुनना, तो उस हिसाब से मैं आपको इतना कह सकता हूँ कि भाई मैंने जितना देखा है, मैंने जितना एक्सपीरियंस किए हैं, AdSense के ऊपर अप्रूवल लेना मुश्किल भी है और बहुत आसान भी है। देखो फिफ्टी परसेंट मुश्किल है, फिफ्टी परसेंट आसान है। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, इसका बहुत सारा रीजन है। अब रीजन की बात करें तो ये है, देखिए भाई आप जब कोई पोस्ट बनाते हैं, AdSense मांगते हैं आप कोई फ्रेश कंटेंट बनाए, मतलब कुछ ऐसा कंटेंट जो लोगों से हटकर होना चाहिए और लोग जो ट्रैक पर दौड़ रहे हैं आप उसे छोड़कर दूसरे किसी ट्रैक पे दौड़े, मतलब कुछ नया करें। AdSense हमेशा से कुछ नया चीज डिमांड करते हैं। और अगर हम बात करें आपके पोस्ट के ऊपर, बेसिकली आपके आर्टिकल यहाँ पे आप कितना लंबा लिख रहे हैं वो उतना ज्यादा मैटर नहीं करते हैं, आपके आर्टिकल कितना ज्यादा फ्रेश है ये सबसे ज्यादा मैटर करते हैं। और इसका प्रूफ ये है, बहुत सारा ऐसे website आपने देखे होंगे, टूल website, जिसके ऊपर एक पेज होते हैं, बस एक ही पेज होते हैं, उसके ऊपर भी Google AdSense Approval देते हैं। तो सबसे ज्यादा AdSense Approval देने के लिए किन किन चीजों के ऊपर ध्यान रखते हैं वो पहले बात करते हैं, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा आखिरकार आप चेक कैसे करोगे। इन सारे बात को अगर आप नहीं समझे हैं तो आपके लिए कंप्लीट गाइड नहीं होगा। देखिए सबसे पहली चीज तो ये है, AdSense ये देखते हैं आपके कंटेंट जो है, आप जो पब्लिश कर रहे हैं पोस्ट, वो कितना यूनिक है, लोगों से कितना मिलता जुलता है और लोगों से कितना अलग है। और उसके अंदर सबसे ज्यादा देखा जाता है आपने सेंटेंस जो लिखे हैं उसके अंदर ग्रामर ठीक ठाक है या फिर नहीं, या फिर स्पेलिंग आपने गलत लिख दी है। मतलब मानो आपने एक मेडिसिन का दुकान खोले बैठे हैं, आपको मेडिसिन का मतलब एक नाम भी पढ़ना नहीं आता, उसके पर आप मेडिसिन लोगों को कैसे बेचोगे। तो वैसे AdSense कहना चाहते हैं कि भाई अगर आप website बना रहे हैं, लोगों को हेल्प करना चाहते हैं, लोगों के पास कुछ न्यूज़ या फिर कुछ चीजें आप शेयर करना चाहते हैं, तो उसके पर अगर आपके पास एक्सपीरियंस ही नहीं होगा तो क्यों AdSense आपको अप्रूवल देगा और उसके ऊपर थर्ड पार्टी कोई कंपनीज के ऐड चलाएंगे। उसके बाद AdSense ये देखते हैं कि आपने जो कंटेंट लिखे हैं वो कॉपी पेस्ट किया या फिर दूसरे के फोटो वीडियो आपने चोरी करके, चोरी करके मतलब दूसरे का परमिशन के बगैर आपने अपने website के अपने अंदर पब्लिश कर दिए। उसके साथ AdSense का कुछ डिमांड है कि भाई आपके website के ऊपर कुछ ये कंपलसरी जो पेज रहते हैं ये होना चाहिए, अगर ये नहीं होंगे तो AdSense आपको अप्रूवल नहीं देंगे। और बेसिकली AdSense ये कहते हैं ये सारे पेज जो हैं वो इसलिए होना चाहिए कि आपके website जो है वो जेन्युइन हो, वो कोई मतलब फेक website ना हो। आप आए हैं दो तीन महीना एक दो साल के लिए आप पैसे कमा कर चले जाएंगे, इस बारे में AdSense मतलब उतना ध्यान नहीं देते। AdSense चाहते हैं आप लॉन्ग टर्म यहाँ पे काम करें, लॉन्ग टर्म पैसे कमाएं और जो चीज़ आप शेयर कर रहे हैं वो उसका अथॉरिटी हो, मतलब वो जेन्युइन हो। इसी वजह से AdSense कहते हैं Contact आस के पेज बनाओ, मतलब अगर आपके website के ऊपर कोई भी दिक्कत आ रहा है यूजर को, वो आपसे डायरेक्टली Contact करके कुछ सवाल पूछ सकें, आपके website के अंदर क्या क्या क्राइटेरिया रखे हैं, क्या क्या नियम आपने बनाए हैं, वो सारे चीज़ों के ऊपर अलग अलग पेज बनाए। जिस पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर आप अपने website के ऊपर पोस्ट लिख रहे हैं उस बारे में आपके कितना एक्सपीरियंस है वो About आस में डालें। ऐसे बहुत सारा चीज़ जो है ये कंपलसरी पेज AdSense के नियम के अंदर आते हैं। और सबसे मेन चीज़ AdSense ये ध्यान देते हैं आपके पास कितना ट्रैफिक है, और वो जो ट्रैफिक आप भले ही AdSense ये नहीं कहते कि भाई आपके पोस्ट के मतलब पे website के अंदर आपको हज़ार का दिन का ट्रैफिक होना चाहिए, AdSense आपको 100 दिन के ट्रैफिक के ऊपर भी अप्रूवल देते हैं, लेकिन वो ट्रैफिक अगर जेन्युइन हुए तो। जेन्युइन ट्रैफिक आप कैसे पता करोगे? मोर About this blog इसके ऊपर क्लिक कर दोगे। अब यहाँ पर क्लिक करने के बाद सबसे ऊपर अगर आपके W W W dot Google dot com, Google dot in, Google dot co dot in ऐसे रहते हैं तो इसका मतलब ये है ये आपके जेन्युइन ट्रैफिक है, ऑर्गेनिक ट्रैफिक है। तो यहाँ पर ना आपके फेसबुक, यूट्यूब या फिर कोई भी थर्ड पार्टी website का नाम ऐसा नहीं होना चाहिए, मतलब पहली रिजल्ट में आपका जेन्युइन ट्रैफिक आना चाहिए। अगर हम हमारे यहाँ पर थर्टी डेज की बात करें तो यहाँ पर आप लोग देखोगे थर्टी डेज में हमें जितने भी ट्रैफिक मिले हैं वो लगभग गूगल के ऊपर से मिले हैं। और ये अदर्स जो होते हैं ये भी कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। अगर प्रॉब्लम वाली बात यहाँ पे आते हैं वो यूट्यूब हो गए, आपके फेसबुक हो गए, आपके कोई भी website हो गए जहाँ से आप अपने blogger को प्रमोट कर रहे हो। जैसे कि हमने पिछले वीडियो बनाया था मीडियम के ऊपर हमने बैकलिंक बनाया तो मीडियम से हमें यहाँ पर ट्रैफिक मिल रहा है। तो ये जो चीज़ है ये थर्ड पार्टी होते हैं, इसके ऊपर अगर आपके ट्रैफिक ज़्यादा है तो उसके पर आपको अप्रूवल नहीं मिलने वाला, क्योंकि AdSense चाहते हैं जितने भी ट्रैफिक आपके पास आए वो ऑर्गेनिक होना चाहिए, मतलब जो आपके website के ऊपर आ रहे हैं उसका क्वेरीज जो है उसका सॉल्यूशन आपके website के ऊपर मिले। ऐसे ही आप खींच खींच के ट्रैफिक लेकर आएंगे, मतलब एक तौर पर तो ये हो गए कि आप लोगों को बुला रहे हैं कि भाई आओ मेरे website के ऊपर आके ऐड देख के जाओ, तो इसमें AdSense का कोई फायदा नहीं है, क्योंकि AdSense फायदे के बारे में सोचते हैं। उनके पास जो सेलर्स आते हैं वो ऐड जो चलाते हैं, अगर आप ट्रैफिक खींच के लाएंगे उस केस पर लोगों को बताएंगे। ट्रैफिक खींचने का मतलब ये है आप सोशल मीडिया पे शेयर कर दिए, सोशल मीडिया पे शेयर करो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आपका फोकस होना चाहिए आपके गूगल के ऊपर से ज्यादा ट्रैफिक आए। अगर सोशल मीडिया से ज्यादा आ रहा है तो उस केस पर अगर आप लोगों को इन्वाइट कर रहे हो मेरे website के ऊपर आओ, मेरा पेज देख के जाओ, उनको उस पेज के ऊपर कोई इंटरेस्ट है या फिर नहीं इस बारे में आप सोच भी नहीं रहे। तो उस केस पर इसी वजह से मैं आपको बता रहा था आप कोई थर्ड पार्टी से ट्रैफिक मतलब आप खुद काम करो, बहुत सारा पोस्ट बनाओ, अच्छे से ट्रैफिक लेकर आओ। अगर आप पोस्ट के ऊपर अच्छे से ध्यान दोगे तो आपको भी ऐसे गूगल से ट्रैफिक दिखने के लिए मिल जाएंगे। हमारे website के ऊपर आठ पोस्ट है और इन आठ पोस्ट के ऊपर हम जितने भी यहाँ पर लिखने की कोशिश किए उसके ऊपर गूगल से ही हमें ट्रैफिक मिल रहा है। तो ये गई सारी चीज़, मतलब AdSense ट्रैफिक के ऊपर सबसे ज़्यादा ध्यान देते हैं। अगर आपकी ट्रैफिक ऑर्गेनिक है वो सौ आए, भले ही सौ आए लेकिन ऑर्गेनिक आए। चलिए अब बात करते हैं आप कैसे चेक करोगे आपके website एलिजिबल है या फिर नहीं। उसके लिए आपको व्यू ब्लॉग के ऊपर क्लिक कर देना है। आपके ब्लॉग का जो लिंक है, मतलब आपके website का जो लिंक है, डोमेन है, उसको कॉपी कर लेना है। सबसे पहले आपको गूगल के ऊपर आना है, यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है वेबमेट्रिक्स AdSense eligibility checker. आप ऐसे सर्च कर सकते हैं जैसे कि मैंने किया है। आपके सामने जो website आएंगे इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे गाइस यहाँ पे आप लोग क्लिक कर देते हैं, आपके सामने यहाँ पर कुछ ऐसे website आ जाएंगे। अब देखिए गाइस यहाँ पर आप website का लिंक जो है आपने कॉपी किया था Blogger website के, उसको आपको यहाँ पे डालना होता है। जैसे गाइस आप अपने website का लिंक यहाँ पे डाल देते हैं, उसके बाद आपके सामने ये सर्च बॉक्स दिखने के लिए मिल जाएंगे। इसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। यहाँ पे थोड़ा सा एनालिसिस कर लेते हैं, उसके बाद आपको सारे रिजल्ट यहाँ पे दिखा देते हैं। यहाँ पर आपको बता देंगे आपके website के ऊपर कितने कितने इशू आ जाएंगे, मतलब AdSense approval के लेकर। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर यह भी बता देते हैं डोमेन ठीक ठाक है या फिर नहीं, यहाँ पर टॉप लेवल डोमेन है या फिर नहीं, टॉप लेवल डोमेन ट्रू, देखिए इसका मतलब सही है, टॉप लेवल डोमेन है। यहाँ पर देखिए टीडीएल इसका बहुत ज्यादा लो है, इसी वजह से ये कह रहे हैं कि आपके चांस जो है AdSense के ऊपर अप्रूवल के बहुत लो है, लेकिन नहीं मिलेंगे ऐसी बात नहीं है। एक्स वाई जेड डोमेन के साथ भी आप अप्रूवल ले सकते हैं। उसी के साथ अगर देखेंगे टीडीएल एलिजिबिलिटी यहाँ पर हंड्रेड परसेंट है, यानी एकदम ठीक ठाक है। डोमेन एज जो है यहाँ पर आपको बता देंगे, ये देखिए nice your domain age now six months old. मैंने जैसे कि आपको पहले ही बताया था छह महीना पुराना होना चाहिए। इसके बाद ना आप अच्छे से अपने website के ऊपर ट्रैफिक भी लेकर आ पाएंगे और AdSense से अप्रूवल भी ले सकते हैं। एज एलिजिबिलिटी यहाँ पर देखिए हंड्रेड परसेंट है, ये भी ठीक ठाक है। लैंग्वेज यहाँ पर इंग्लिश है, लैंग्वेज एलिजिबिलिटी हंड्रेड परसेंट है, ठीक ठाक है। अब इन सारों चीज़ों के बाद आपको यहाँ पे देखना है, देखिए ये ट्रैफिक रिजल्ट, आपके daily traffic, country, monthly traffic, traffic eligibility, ये सारी चीज़ ना आप अपने website के ये जो स्टेटस है इसके ऊपर जाके चेक कर सकते हैं। मोर about this blog, यहाँ पे आपको सारे चीज़ देखने के लिए मिल जाएंगे। लेकिन गाइस यहाँ पे अगर देखोगे पेज इन्फॉर्मेशन, ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। एग्जिस्टिंग पेज के ऊपर आपको about us, privacy policy, contact us, terms and condition, ये सारे पेज हमारे website के ऊपर मैच कर रहे हैं। यहाँ पर अगर आप देखोगे पेज एलिजिबिलिटी हंड्रेड परसेंट है तो अच्छी बात है। उसके बाद अगर आप देखोगे एज ए होल, उसके बाद अप्रूवल प्रोबेबिलिटी, इसका मतलब यह है अप्रूवल मिल सकते हैं या फिर नहीं। यहाँ पर क्या बता रहे हैं, हंड्रेड परसेंट मिल सकते हैं। तो ये आपको बेसिक एक नॉलेज देते हैं कि भाई हाँ आपके AdSense का अप्रूवल मिल सकते हैं। और साथ ही साथ यहाँ पर ना ये साइट आपको ये बता देते हैं, अगर आपके website जो है वो AdSense के लिए अप्रूवल के लिए रेडी नहीं है, यहाँ पर सेवेंटी परसेंट जो है, यहाँ पर अगर आपके ये जो अप्रूवल प्रोबेबिलिटी है इसके ऊपर अगर आपके सेवेंटी परसेंट दिखा रहे हैं तो आपको ये ये सारी चीज ना आपको चेक करने होंगे। एक तो हो गया डोमेन एज, आपके डोमेन अथॉरिटी जहां से आपने डोमेन ली है, पेज का अथॉरिटी मतलब जैसे कि मैंने आपको बताया था आपके पेज के ऊपर उल्टा सीधे चीज नहीं होना चाहिए, लोगों को फंसाने वाला, स्कैम करने वाला, मॉड एप्लीकेशन के, मूवीज के, ऐसी चीज़ नहीं होना चाहिए, बैकलिंक होना चाहिए। और अगर आपको नहीं पता है बैकलिंक कैसे बनाते हैं, हाई अथॉरिटी वाला फ्री ऑफ कॉस्ट में ब्लॉगर के ऊपर बहुत ही कमाल के बैकलिंक आप कैसे बनाओगे, तो ऊपर आई बटन पे एक वीडियो आ रहा होगा जहां पर क्लिक करके आप चेकआउट कर सकते हैं। कंप्लीट गाइड मैंने दी है कैसे आप बैकलिंक फ्री में ब्लॉगर के लिए हाई अथॉरिटी वाला बनाओगे। पेज इंडेक्स होना चाहिए, एसेंशियल पेज होना चाहिए, जैसे कि मैंने आपको बताया था एसेंशियल पेज, एक्स्ट्रा पेज कौन सा होता है। वेबसाइट ट्रैफिक होना चाहिए, वेबसाइट के स्पीड अच्छा खासा होना चाहिए, मोबाइल फ्रेंडली होना चाहिए और एच टी टी पी एस होना चाहिए। जैसे कि अगर आप हमारे केस में देखोगे एच टी टी पी एस है, तो ये सारी चीज आपको फॉलो करना है, उसके बाद ही जाकर AdSense Approval आपको मिल सकते हैं। देखिए भाई, ये वेबसाइट क्या बताएंगे, जो भी आपको बताएंगे, जो भी यूट्यूबर, जो भी ब्लॉगर, जो भी वेबसाइट या फिर जो भी लोग आपको बताएंगे, मैं खुद भी आपको इन सारे चीजों के ऊपर सिखाता हूँ, इन सारे चीजों को आपको फॉलो करना है। तो ये सारे चीज फॉलो करना उतने मुश्किल वाली बात नहीं है, आप आसानी से अपने वेबसाइट के ऊपर ये सारी चीज को फॉलो कर सकते हो। अपने पेजेस के अंदर आप जब कोई पोस्ट लिखते हो, जैसे कि रिसेंट हमने पोस्ट मतलब एक पोस्ट लिखे हैं, यहाँ पर अगर आप देखोगे हमने कितने साइज की इमेज यहाँ पे लगाए हैं, साथ ही साथ ये खुद का बनाया हुआ इमेज है, ठीक है। अलग अलग पीएनजी यूज करके, बैकग्राउंड कॉपीराइट फ्री यूज करके ये इमेज बनाई गई है। यहाँ पर जो है हमने बाउंस रेट ठीक रखने के लिए यहाँ पर टाइमर लगाए हैं, यह भी आप लगा सकते हैं, कोई इशू नहीं है। उसी के साथ अगर आप देखोगे यहाँ पर सारे चीज हमने एज it is हमने मतलब हैंड राइटिंग की है, यहाँ पर इमेज ऐड किए किस तरीके से यूज कर सकते हैं। और आप लोग क्या गलती करते हो मैं आपको बता देता हूँ, आप लोग ना डायरेक्टली यहाँ पे टाइटल दे देते हो। यहाँ पर देखिए, जैसे कि मैंने बताया था best free antivirus for Android mobile, यहाँ पर मैं लोगों को सजेशन दे रहा हूँ कि भाई एंड्रॉइड मोबाइल के लिए बेस्ट एंटीवायरस फ्री में कौन सा होगा। लेकिन ज्यादातर केस में मैंने देखे हैं जितने भी लोगों को बताते हो कि भाई मेरा वेबसाइट चेक कर लो, ये कर लो, वो कर लो, वो क्या गलती करते हैं मेरे भाई, आप लोग ये गलती करते हो, यहाँ पर डायरेक्टली बता देते हो best free antivirus download for Android mobile. Download नहीं होना चाहिए मेरे भाई, इंस्टॉल डाउनलोड ये सब यूज नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये आपका सर्विस नहीं है, ये आपका चीज नहीं है, ये कोई थर्ड पार्टी कंपनीज का है, इसको आप नहीं बांट सकते हो, इसका अथॉरिटी आपके पास नहीं है, इसका कोई राइट आपके पास नहीं है। आप क्या कर सकते हो, ये सजेस्ट कर सकते हो लोगों को कि भाई ये एंटीवायरस अच्छा है, मैंने यूज किया था, आप भी इसको यूज करके देख सकते हैं। इसी तरीके से आपको यहाँ पे पोस्ट लिखना है, रिव्यू करना है बेसिकली। और जो मूवीज के वेबसाइट डायरेक्टली यहाँ पे डाउनलोड लगा देते हैं, भले ही उनके पास कुछ कुछ वेबसाइट के ऊपर आपको अप्रूवल दिखने के लिए मिल जाएंगे, लेकिन वो उस पोस्ट के ऊपर अप्रूवल नहीं लिया था, वो पहले अच्छा खासा पोस्ट लिखा था, उसके बाद अप्रूवल लेकर वैसे पोस्ट बना रहे हैं, लेकिन उस केस पर उनका AdSense का जो अप्रूवल था वो भी वो लोग गवा बैठ सकते हैं। तो ये सारी चीज को आपको फॉलो करना चाहिए। पोस्ट आपको क्लीन होना चाहिए, पोस्ट के अंदर कोई मतलब स्पैमी कंटेंट, मॉड वगैरह ये सब डाउनलोडिंग वाला चीज ऐसे नहीं देना चाहिए। और अगर आप लोग मुझे बोलोगे, मैंने खुद तो यहाँ पे डाउनलोड लिंक दे रखे हैं, जैसे इसके ऊपर क्लिक करोगे यहाँ पर देखो इंस्टॉल बिलो, यहाँ पर डाउनलोडिंग, जनरेटिंग, डाउनलोडिंग लिंक। तो अगर प्रीव्यू के ऊपर क्लिक करोगे, यहाँ पर हमारे पोस्ट के प्रीव्यू अगर कोई करते हैं, कोई भी यूजर हमारे पोस्ट के ऊपर आते हैं, उनके लिए पोस्ट ऐसे ओपन हो जाएंगे, नीचे यहाँ पर टाइमर सेट हो जाएंगे। जैसे यहाँ पर 10 सेकंड कंप्लीट हो जाएंगे, उनके सामने एक डाउनलोडिंग वाला चीज ओपन हो जाएंगे। तो बेसिकली मैं आपको और भी अच्छे तरीके से दिखा देता हूँ। चलिए आपके लिए इतना भी कर देते हैं, यहाँ पर इसको व्यू करते हैं। जैसे गाइस यहाँ पे व्यू करते हैं, यहाँ पर थोड़ा सा वेट करेंगे 15 सेकंड। अगर मानो कोई भी यूजर इस एप्लीकेशन को ढूंढ कर आए हैं, वो यहाँ पे 15 सेकंड हमारे इस पेज के ऊपर वेट करेंगे, वेट करेंगे मेरे भाई। उसके बाद अगर वेट करते हैं पंद्रह सेकंड वेट करने के बाद यहाँ पर देखिए जनरेटिंग डाउनलोडेड लिंक, यहाँ पर देखिए इंस्टॉल नाउ. जैसे वो यहाँ पे क्लिक करेंगे वो ना यहाँ पर डायरेक्टली प्ले स्टोर के ऊपर जा रहे हैं। तो हमने यहाँ पर डायरेक्टली कोई डाउनलोडिंग वाला चीज नहीं दी है। इसका मतलब क्या हुआ कि हम किसी का प्रोडक्ट लेकर खुद नहीं बांट रहे हैं, ठीक है, खुद नहीं बांट रहे हैं। हम क्या कर रहे हैं, जिसका प्रोडक्ट है भाई उसके पास ही भेज रहे हैं, चलो भाई उसके पास ही जाओ वहां से ले लो। तो यही चीज होते हैं भाई, इस तरीके से ही आपको अप्रूवल मिल सकते हैं। आप रिव्यू करो, आप डायरेक्टली कोई चीज मत बांटो। और जितने भी आर्टिकल यहाँ पर आपको दिख रहा है, जितने भी टेक्स्ट है हमारा खुद का लिखा हुआ है और ये वीडियो भी लोगों का नहीं है, हमारा इनके ऊपर परमिशन है, इसी वजह से हमने ये वीडियो यहाँ पे दी है। तो आपके पास भी इसका परमिशन होना चाहिए, ऐसे ही आप यूट्यूब के वीडियो उठाकर नहीं डाल सकते, ये भी AdSense पॉलिसी का खिलाफ होते हैं अगर आपके वो यूट्यूब चैनल नहीं है। इसी वजह से मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपके website है, Blogger के ऊपर website बनाए, उस टॉपिक को लेकर एक यूट्यूब चैनल बनाए जहाँ पे आप वीडियोस डालें और उस वीडियो को एम्बेड करके Blogger के ऊपर पब्लिश करें, इससे क्या होगा, आपके पोस्ट ना और भी ज्यादा गूगल के ऊपर रैंक करने की चांस बढ़ जाते हैं। और देखो भाई, इन सारे चीजों को फॉलो करने के बावजूद भी, इन सारे चीजों को चेक करने के बावजूद भी अगर आपके AdSense approval नहीं मिल रहे हैं तो मैं आपको बोलूंगा आई बटन वाला वीडियो एक आ रहा है, जहां पे क्लिक करके आप एक बार चेक कर लो भाई, वो वीडियो चेक कर लो। मैंने हर एक पॉइंट को कवर किए, वो पॉइंट जो पॉइंट खुद Google AdSense बताते हैं कि ये ये चीज अगर आप आपके website के ऊपर रखेंगे हम मजबूरन आपको अप्रूवल देने के लिए तैयार हैं। देखिए भाई, यहाँ पर जितने भी चीज मैं आपको ऐसे बताता हूँ, बात करता हूँ, बहुत सारा बातें बताता हूँ, जितने भी मैं आपको बताता हूँ वो सारे के सारे चीज मैंने एक्सपेक्ट किया, मैंने देखा है इस आठ साल के जर्नी पे, तो इसी वजह से आपको बताने में आसानी हो जाती है। मेक श्योर गाइस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, हमें सपोर्ट करना। यहाँ पर आपको सारे चीज दिखने के लिए मिल जाएंगे। अगर आप Blogger के ऊपर से आपको मन उठ रहे हैं, आप सोच रहे हैं Blogger को लेकर हमारा कोई फ्यूचर नहीं है, तो अगर आप एक्टिव थे तो मैं आपको बोलूंगा मोटिवेशन वाला जो प्लेलिस्ट है हमारे PC Grabber के, यहाँ पे उतना ज्यादा वीडियो नहीं है, एक दो वीडियो है और भी आएंगे, तो इस प्लेलिस्ट को एक बार जरूर देखना। मैं आपको कह सकता हूँ आप जरूर मोटिवेट हो जाओगे। और PC Grabber टीम कभी भी आपसे आपके personal information like OTP, email address, bank details, phone number कुछ नहीं मांगते हैं। ऐसी चीज कभी भी हमारे वीडियो के कमेंट पे या फिर ईमेल बॉक्स पे मत डाला करिए।